हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. आज हम देखेंगे कि एक stirling engine या इसका दूसरा नाम होता है स्टीम engine कैसे एक काम करता है। सामने इमेज है, इसमें हमारे पास एक सुपीरियर सिलेंडर है, एक पिस्टन पी वन है, पिस्टन सेकंड भी है हमारे पास, एक व्हील, इसका दूसरा नाम होता है फ्लाई व्हील, और एक हमारे पास सोर्स होता है एनर्जी का जो हीट एनर्जी ट्रांसफ़र करता है। तो जब हीट एनर्जी यहाँ ये नीचे जैसे हमारे पास रखी हुई है हॉट, ये एक हीट एनर्जी देने का सोर्स होता है जो ये हीट एनर्जी ट्रांसफ़र करता है सुपीरियर सिलेंडर को। और जब इसके अंदर एनर्जी ट्रांसफ़र हो जाती है तो अंदर वाली एयर एक्सपेंड हो जाती है। जब भी हम हीट एनर्जी देते हैं किसी सब्सटेंस को, वो एक्सपेंड होने लग जाता है। और जैसे ही एक्सपेंशन होता है एयर का, वो प्रेशर लगाने लग जाता है पिस्टन पी वन पर, और जब प्रेशर लगता है तो ये बाहर की तरफ मूव करता है, it moves outward. और जब ये मूव करेगा आउटवर्ड तो यहाँ से फ्लाई व्हील है जो वो मूव करने लग जाता है। ऐसे ही सेकंड पिस्टन भी होता है, ऐसे ही इसके ऊपर प्रेशर लगाने लगता लग जाता है कंटिन्यूसली, और ये बार बार मूव करने लग जाता है सर्कुलर मोशन में।